टूट मॉरνिंग स््टुडेंस। आपके एकजाम हो गए। अब हम आज करेंगे आज LGBT जे हैगा। सेटर्डे हैं। आज हम फोध सी एक्टिविटी करें... आज हम रिवाइटिंग का काम नहीं किरेंगे। आज हम तीनों बुक में रीडिंग करेंगे और ड्रॉइंग बुक में कलर करेंगे, छीक हैं, राइम्स भी पढ़ेंगे, दो राइम्स करेंगे, तो आप पहले हिंदी की बुक में हम रीडिंग करेंगे, स्टार्टिंग से, एसे अनार, एसे अचगर, एसे अधरक, एसे अम्रूद आसे आम, आसे अदू, आसे आरी, आसे आग इसे इमली, इसे इलाइची, इसे इमाइटी, इसे इस्तरी इसे इंक, इसे इड, इसे इट, इसे इश इश मेंस क्या होता भगवान उसे उल्लू, उसे उफार, उसे उबटन, उसे उशा उसे उन्ट उसे उन्ट उसे उन्ट उसे उद्बिलाओ और उसे ऊपर रिसे रिशी, रिसे रिशाब, रिसे रिगवेद, रिसे रितू, एसे एडी, एसे एक, एसे इल्बम, एसे एक्तारा आएसे आइनक, आएसे एलान, आएसे एरावत, आएसे एंदराजालिक, एंदराजालिक ओसे ओखली ओसे ओले ओसे ओड़नी ओसे ओस आउसे अउरत आउसे ओजार आउसे ओलार आउसे ओश दी यह चोटा हो है और यह बढ़ाओं ओसे ओखली और आउसे ओरत अंगसे अंगूर अंगसे अंडा अंग से अंगूठी अंग से अंधा अहाई खाली तो यह था आ से तक यह बर दुबारे से रिडिंग हो गई है बस आज के लिए हंडी गी बुक में तो इतना ही अब हम पढ़ेंगे इंगूड इंग्लिश की बुक है एल्फा बेट में आज हम पढ़ेंगे दिए गया है और स्मॉल विताब दोनों की पहचान कर लो आसानी रही ए फोर एपल ए फोर एंट ए फोर एक्स बीफ़र बॉल बीफ़र बार्ड बीफ़र बॉय बीफ़र बॉय मैंने एक्स्टा बताया है बीफ़र पट्रफ्लाई स्मॉल लेटर पर विधान देंगे देखें स्मॉल लेटर दिया गया इसमें बी कैपिटल एंड भी स्मॉल कुछ लेटर से मिलेंगे सी सी फॉर कैट देखो सी स्मॉल लेटर कैपिटल लेटर एक जैसे सी फॉर कार सी फॉर कैट और सी फॉर केक इसमें दिया गया लेकिन इसका नाम उपर दिया गया ना यहां पिक्चर बना सी फॉर कैट सी फॉर कार सी फॉर केक D for dog D for deer Dog टी पिक्चर नहां बनी है न D for dahlia dahlia flower का नहीं है E for eagle, elephant, egg F for fish small letter, capital letter देख लेगे capital है, यह small है यह तो आप लिखी रहे हो यह वादी आपका आगे सीखेंगे F for fish होगे F for flower, F for frog G for girl G for goat G for gift small letter देखें कैसे बना है H H for hen यह बनी है, H for hut H for horse I for ice cream I for insect I for igloo igloo बरफ के घर को बोलते हैं न J for jokar J for jeep J for jam यह jar jar sorry यहापे jar दिया गया है, तो jar J for jam भी होता है next है K for kite small और देखेंगे वाल है, small और capital same है J by small same ही रहता है बस उपर नीचे की lining में आता है और उपर बिंदी आ जाती है और दल जाती है K same रहता है, नीचे की line में बनेगा यह देखो यह थोड़ा बढ़ा करके और यह थोड़ा छोटा करके लिखा जाए K for kangaroo, K for kite K for keys L for lion small और capital है, small है L for lamb, lion तो यह रहा L for ladybug L तक ही हम reading करेंगे अच्छे से आपको पर अपनी book नहीं है तो book ले लीजिए book में reading कीजिए जो करवाया जा रहा है बार बार करवाया जा रहा है ताकि आप घर पर भी अच्छे से prepare कर सकें अपनी book को पढ़ सकें अब हम पढ़ेंगे मैद की book अब हम rhymes पढ़ेंगे rhymes की book होगी ना आपके पास उसे फोल भी जी और उसमें से rhymes पढ़ेंगे एक हिंडी की और एक इंगलिश की स्टार्टिंग से पढ़ा रही हूँ early to bed early to rise make a man healthy, wealthy and wise अगर आपको समझा रही है तो आप साथ साथ बोलेंगे तो याद भी हो जाएगी मैं एक बार फिर से रही है early to bed early to rise makes a man healthy, wealthy and wise एक बार फिर से early to bed early to rise makes a man healthy, wealthy and wise तो यह इंगलिश की है और अब हम हिंदी की rhymes पढ़ेंगे हिंदी की भी है ना इसमें एक हिंदी की पढ़ लेते हैं इसी के next page पर बनी हुए है page number 4 है पानी बर्सा पानी बर्सा चम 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 चाता लेकर निकले हम पैर जो फिसला गिरे धडाम नीचे चाता उपर हम एक बार फिर से पानी बर्सा चम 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 चाता लेकर निकले हम पैर जो फिसला गिरे धडाम नीचे चाता उपर हम एक बार फिर से पढ़ा रहे हम पानी बर्सा चम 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 चाता लेकर निकले हम हम पैर जो फिसला गिरे धडाम नीचे चाता उपर हम तो एक इंग्लिश की और एक हिंदी की राइम सापको बोल के रीडिंग करनी है तो राइम समने की है अब हम करेंगे कलर वाली बुक बुक में जिसने कलर नहीं किया तो पहले पेज से स्टार्ट कर देंगे और जिसका जो जहां से स्टार्ट हो रहा हो वहां से कर लेगा ठीक है अगर आपने कर दिया है तो आप अगली पेज पर कर लेना कलर और अगर आपने यहां से स्टार्ट नहीं किया है तो इसमें आप कल सबस्क्राइब भरेंगे सरकल डिया गया शेप्स का नेम भी पढ़ेंगे सरकल ममा से पुछेंगे क्या बना है सरकल है इसका नाम उपट लिखा भी हुआ और इसमें आप यही कलर करेंगे से इन तो साइड़ वाइल चरकल में बनाओ चोटे सरकल में अच्छे से फिल करना है नहीं निकालना है तो यह थी आज आज आपके एक्टिविटी क्लास आपको इतना ही करना है ओके बाइज सी यू टूमोरो